आज हम बनाने जा रहे हैं खस्ता ठेकुआ। तो खस्ता ठेकुआ बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी सूजी रख लिया है और सेम कटोरी से हम एक कटोरी आटा लेंगे। तो आज हम आटा और सूजी का खस्ता ठेकुआ बनाएँगे। तो यहाँ पर मैंने आटा को डाल दिया है और सेम कटोरी से एक कटोरी हम इसमें पिसा हुआ चीनी डालेंगे और इसमें हम डालेंगे आधा कटोरी रिफाइंड तेल। रिफाइंड तेल से ये बहुत ही खस्ता बनता है और अच्छे से हम इसे आटे में मिला लेते हैं। तो इस तरह से हमने आटे में अच्छे से तेल को मिला लिया है। तो आप इसे मुट्ठी बाँध कर इस तरह से चेक कर सकते हैं। अगर तेल अगर मुट्ठी नहीं बंधा रहा है तो ये मुट्ठी बंधा रहा है, यानी कि ये अच्छे से मुआइन हो गया है। अगर ये मुट्ठी नहीं बनाता है तो थोड़ा तेल आप और डालें और इसे मिला लें। तो यहाँ पर मैंने एक कप दूध लिया है और दूध से हम इसे गूँथ लेंगे, बिल्कुल ही सॉफ्ट गूँथेंगे। तो दूध अगर नहीं आप डालना चाहते हैं तो आप इसके जगह पानी से भी गूँथ सकते हैं, लेकिन दूध से इसका जो टेस्ट है काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। तो यहाँ पर हमने आटा को गूँथ लिया है, तो इसे हम 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप दूध लिया है, बिल्कुल ही थोड़ा सा इसमें दूध लगा है। अगर कटोरी से नापे तो आधा कटोरी। तो ये 10 मिनट हो गया है। तो फिर से हम इसे एक बार इस तरह से हम मसल लेते हैं। तो इस तरह से हम छोटा-छोटा बॉल्स तैयार करेंगे और इसे पेड़ा का शेप देंगे और इसे फॉर्क से इस तरह से हम डिज़ाइन दे देंगे। अगर आपके पास सांचा है तो आप सांचा से भी इसे बना सकते हैं। तो साइज़ आप छोटा बड़ा कर रख सकते हैं बॉल्स का, या तो आप कोई भी डिज़ाइन इसे दे सकते हैं। और इसी तरह से हम सारे तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने प्लेट में तैयार कर लिया है और तेल को हमने गर्म होने के लिए रख दिया था। तो यहाँ पर हमारा तेल भी गर्म हो गया है। तो इसमें हम एक एक करके इसमें डालते जाएंगे।
तो ये ऊपर से हो गया है तो इसे हम दूसरे तरफ़ पलट लेते हैं। गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम तलते रहेंगे उलट पलट कर। तो दोनों तरफ़ ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। ऐसे बिल्कुल ही मीडियम गैस पर तले, नहीं तो ये अंदर तक ये कच्चा रहता है। तो ये हो गया तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। ऊपर से और ये खाने में भी खस्ता नहीं लगता है। और इसी तरह से हम सारे बना लेंगे। तो इसे आप महीनों दिन तक आप डब्बे में बंद करके रख सकते हैं। ये ख़राब नहीं होता है और बिल्कुल ये खस्ता लगता है। तो कहीं भी आप जाए, इसे बनाकर ले जा सकते हैं। तो इस रेसिपी को आप घर पर ट्राई करें। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thank you.